बॉलीवुड एक्ट्रेस Deepika Padukone और शाहरुख खान की फिल्म Pathaan जल्द ही रिलीज होने वाली है। फिल्म को लेकर फैंस में जबरदस्त क्रेज है। हालांकि रिलीज से पहले ही फिल्म काफी विवादों में भी रह चुकी है। फिल्म के गाने Besharam Rang को लेकर काफी बवाल मचा था। दरअसल इस गाने में Deepika Padukone की भगवा बिकनी पर कई नेताओं और हिंदू संगठनों ने आपत्ति जताई थी। वहीं अब दीपिका ने पहली बार फिल्म Pathaan के कॉन्ट्रोवर्शियल सॉन्ग Besharam Rang को लेकर बात की है। yashraj films के यूट्यूब अकाउंट पर शेयर किए गए एक वीडियो में Deepika Padukone बताती हैं कि Besharam Rang की शूटिंग काफी कठिन परिस्थितियों में हुई है। दीपिका ने दोनों ही सॉन्ग्स Besharam Rang और jhume jo pathan को जबरदस्त हिट भी बताया। सॉन्ग Besharam Rang के बारे में बात करते हुए दीपिका ने कहा कि Besharam Rang के लिए मुझे काफी मेहनत करनी पड़ी थी। उन्होंने बताया कि जिस लोकेशन पर हम शूट कर रहे थे वो अपने आप में काफी चैलेंजिंग थी। सॉन्ग में उस जगह को देखकर ऐसा लगता है कि वहां मौसम काफी गर्म और खूबसूरत है, लेकिन असल में ऐसा नहीं था। दीपिका ने बताया कि जिस जगह पर ये सॉन्ग शूट हो रहा था वहां काफी ठंड थी और तेज हवाएं भी चल रही थी, इसलिए हम बहुत ही मुश्किल कंडीशन में काम कर रहे थे और फिर इसे ब्यूटीफुल और सनी जैसा दिखाना भी आसान नहीं था। वहीं दीपिका सॉन्ग jhume jo pathan में भी शाहरुख खान के साथ नजर आई हैं। इस बारे में बात करते हुए एक्ट्रेस ने कहा कि जब भी हम साथ डांस करते हैं तब काफी मजा आता है। उन्होंने कहा कि हम दोनों ऐसे डांसर्स हैं जो स्टेप्स को टेक्निकलिटी की ज्यादा चिंता नहीं करते, हम बस ये समझ लेते हैं कि स्टेप्स क्या हैं और फिर उसे एंजॉय करते हैं। Deepika Padukone ने शाहरुख खान के साथ फिल्म Pathaan में काम करने का अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया है। एक्ट्रेस ने कहा कि यह हमेशा मेरे लिए इनक्रेडिबल एक्सपीरियंस रहेगा। शाहरुख के साथ काम करके मुझे कैसा लगता है ये शायद मैं शब्दों में भी बयान नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि शाहरुख के साथ मेरा रिश्ता फीलिंग्स, इमोशंस, प्यार का है, ये अनकंडीशनल लव है। दीपिका ने कहा कि मैंने अपने करियर की शुरुआत किंग खान के साथ फिल्म ओम शांति ओम से की और अब Pathaan जैसी एक्शन थ्रिलर फिल्म में शाहरुख के साथ काम करना मेरे लिए बेहद ही स्पेशल है। फिल्म Pathaan में काम करने को लेकर दीपिका ने खुलासा किया है। दीपिका ने कहा कि इस फिल्म के लिए बेहद मुश्किल परिस्थितियों में हमने काम किया है। मैंने इतना किसी फिल्म या कैरेक्टर के लिए मेहनत नहीं की जितनी Pathaan के लिए मुझे करनी पड़ी है। Pathaan में दीपिका ने जमकर बिकनी लुक में सीन्स दिए हैं। हालांकि इसे लेकर उन्हें जमकर मेहनत भी करनी पड़ी। दीपिका ने कहा कि मैंने Pathaan के लिए सबसे मुश्किल वर्कआउट और डाइट रूटीन फॉलो किया है और इसे लंबे समय तक मेंटेन रखना भी काफी मुश्किल है। आपको बता दें कि दीपिका और शाहरुख खान की फिल्म Pathaan पच्चीस जनवरी यानी कल ही सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। फिल्म की एडवांस बुकिंग जारी है। फिल्म ने रिलीज से पहले ही कमाई के बड़े आंकड़े को छू लिया है। Pathaan से शाहरुख खान चार साल बाद बड़े पर्दे पर कमबैक भी कर रहे हैं। इस फिल्म में किंग खान को जबरदस्त एक्शन करते हुए देखा जाएगा। फिल्म में जॉन अब्राहम, डिम्पल कपाड़िया और आशुतोष राणा भी दमदार रोल में नजर आने वाले हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।